और इस वक बड़ी खबर आ रही है गुजरात कॉंग्रिस से जहां एक दिन में तीन कॉंग्रिसी विधायकों ने आपको बता दे इस्तीफा दे दिया है गुजरात कॉंग्रिस में ये राजनितिक भुकम से कम नहीं एक दिन में तीन कॉंग्रिस विधायकों ने इस्तीफा दिया है आठ तारिक को राज्य सभा के चुनाव है कॉंग्रिस छोड़ने वाले शंकर सिंग बागहिला के बाद इस तरह के बाद एक तीन विधायकों के इस्तीफे सामने आये है मयूर ये स्तीफे क्यों दिये है कुछ समझ आ रहा है और इससे तो एहमत पटेल सरीखे नेताओं की राज्य सभा में चुनाव के जो चांसे हैं वो भी कमजोर पड़ जाएंगे देखिए आज का दिन बड़ा महतोपूर है गुजराच चुनाव के लिए क्योंकि आज सुबह से लेके अब तक बलवन सिंग, छत्रा सिंग, राजपूर जो की उत्तर गुजराच से विधायक हैं सिद्धपूर से उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी से ही नहीं अपनी विधायक की पस्ति इस्तिफा दे दिया है उसके अलावा तेजस्वी बेन पटेल जो की बीजापूर से विधायक हैं उन्होंने इस्तिफा दे दिया है अगर हम नाबल की बात करें तो राजय सभा में एहमत पटेल को पहुंचने के लिए 46 वोटों की आवशक्ता है वहीं दूसरी और कॉंग्रेस पार्टी के पास 57 विधायकों का ताकत है लेकिन उसमें से तीन लोगों ने अब इस्तिफे दे दिये हैं ये बल अब 54 तक आ चुका है अभी भी शंकरतिंग वागेला उनके बेटे महेंदर सिंग वागेला उनकी रैली में आये रागाउजी पटेल ये तीनों ने इस्तिफा नहीं दिया है इतना ही नहीं शंकरतिंग वागेला के साथ लोगों दोर मीटिंग कर तुके 10 विधायक जो की एहमत पटेल के परचा भरते समय भी वहाँ पर मौझूद नहीं रहे उन 10 में से एक भी विधायक ने अब तक अपना इस्तिफा नहीं दिया है ये उसके अलावा अन्य विधायके जिनोंने इस्तिफा दे या है ये बहुत दोरी जानकारी मयूर आप दे रहे हैं और क्यूंकि 46 विधायकों का तो कम से कम समर्थन चाहिए राजसभा की सीट महां से जीतने के लिए तो ऐसे में एहमद पटेल आठ अगस्त का उनको इंतिजार होगा लेकिन उससे पहले जिस तरह से एक दिन में तीन विधायकों के स्तीफे हुए है बाकई में गुजरात कॉंगलिस के लिए ये बड़ा राजुनितिक संकट है शुक्रिया मयूर आपका इस पूरी जानकारी के लिए